आज अपन बिजी के अंदर सीखेंगे कि पॉस क्या होता है और वो किस तरीके से बिजी के अंदर वर्क करता है। देखिए पॉस का इससे पहले अपन एक वीडियो बना चुके हैं, इससे पहले वाला वीडियो अगर आपने वो नहीं देखा है तो वो आप उसको देख लीजिए, ये उसका दूसरा पार्ट है। देखिए पॉस की फुल फॉर्म होती है पॉइंट ऑफ सेल्स। कई बार क्या होता है, अपन मार्ट वगैरह में काम करते हैं तो वहाँ पर क्या है, बिलिंग बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि कस्टमर्स बहुत ज़्यादा आते हैं, तो इसमें एक बिजी अपने को एक फीचर्स देता है पॉस का। उसमें जहां आपका कर्सर है वो वहीं सेल्स का जब आप बिल बनाएंगे तो आपका कर्सर वहीं रुकेगा जहां पर यूज टू हैं अपन। सपोज करते हैं जैसे अपन ने मार्ट में ज़्यादातर क्या होता है, जो कस्टमर होते हैं वो कैश वाले होते हैं, तो उसमें अपन चाहते हैं कि डेट नहीं डालनी पड़े, बार बार पार्टी सेलेक्ट नहीं करनी पड़े, सीधा कर्सर कैश पर ही रुके और फटाफट बिलिंग हो जाए। तो बेसिकली जहाँ पर फटाफट अपने को बिलिंग वगैरह करनी हो तो वहाँ पर ये POS OPTION काम आता है। तो इसको अपन आज पूरा प्रैक्टिकली कर कर देखेंगे। इसके लिए अपन सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेशन पर जाएंगे, कॉन्फ़िगर पर जाएंगे, वाउचर सीरीज कॉन्फ़िगर पर जाएंगे। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सेल्स वाउचर। सेल्स वाउचर पर अपने को जाना है। अभी यहाँ पर एक ही सीरीज है, मेन सीरीज, तो अपने को यहाँ पर अपन एक सीरीज बना लेंगे और उसका नाम दे देंगे पॉस। तो मैं वापस सेल्स पर जाऊंगा और ऐड न्यू कर लूंगा। जैसे मैंने सीरीज का नाम दे दिया पॉस, पॉइंट ऑफ सेल हो गई इसकी फुल फॉर्म। इसको अपन ने सेव किया, वापस अपन पॉस पर जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर वाउचर कॉन्फ़िगरेशंस पर जाना है। आप वाउचर कॉन्फ़िगरेशन पर जाएं, यहाँ पर enable advance POS data entry को आप सिंपली यस करें, कॉन्फ़िगर एडवांस पॉस ऑप्शन पर आप जाएं। उसके बाद ये सारे फीचर्स अपने सामने आ जाएंगे, इनको अपने को फिल करना है और उसके बाद अपन पॉस में वर्किंग इजीली तरीके से कर पाएंगे। अब देखिए यहाँ पर फील्ड टाइप में तीन अपने को मिलेंगे, एक फिक्स्ड, एक वेरिएबल, एक सेमी वेरिएबल। तो सबसे पहली फील्ड है अपनी डेट की। देखिए डेट क्या होता है कि अगर आप चाहते हैं कि फिक्स्ड ही रहे, ऑटोमेटिकली डेट चलती रहे, डेट पर कर्सर रुकेगा ही नहीं अगर आप यहाँ पर फिक्स ले लेंगे, और डिफ़ॉल्ट वैल्यू अगर आप सिस्टम डेट ले लेंगे। आप चाहते हैं कि डेट वेरिएबल रहे, तो वेरिएबल में क्या होगा कि कर्सर रुकेगा भी और आप चेंज करना चाहें डेट तो वो आप कर सकते हैं। आपने कहा जी सेमी वेरिएबल, सेमी वेरिएबल में क्या होगा, डेट पर कर्सर रुकेगा नहीं, लेकिन आप कर्सर को डेट पर ला सकते हैं अगर आप सेमी वेरिएबल सेलेक्ट कर लेंगे। तो अपन यहाँ पर डेट को कर देते हैं फिक्स और डिफॉल्ट वैल्यू ले लेते हैं सिस्टम डेट। उसके बाद आता है सेल्स टाइप। सेल्स टाइप जैसे मल्टी रेट आप रखना चाहते हैं, आप टैक्स इंक्लूड रखना चाहते हैं, लोकल की सेल काटना चाहते हैं, तो वो उस हिसाब से सेल टाइप वर्क करता है। तो सेल टाइप में आपने जैसे फिक्स ले लिया और यहाँ पर आपने लोकल जीएसटी ले लिया, टैक्स इंक्लूड, तो वहाँ पर अब फिक्स्ड हो गया, वहाँ पर कर्सर रुकेगा नहीं फिक्स्ड में।
तो कहने का मतलब कि जब आप फिक्स ले लेंगे तो वहाँ पर कर्सर रुकेगा नहीं और ना ही आप उसको चेंज कर पाएंगे, वो फिक्स तो फिक्स हो जाएगा। वेरिएबल अगर आप किसी भी टाइप का सेलेक्ट करेंगे तो वेरिएबल पर कर्सर भी रुकेगा और आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। सेमी वेरिएबल पर कर्सर नहीं रुकेगा, लेकिन आप कर्सर को ले जा सकते हैं और चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। तो सेल टाइप में मैं एक बार का यहाँ पर ले लेता हूँ, जैसे for an example semi variable अपन ने ले लिया और डिफॉल्ट अपन ने ले लिया कि टैक्स इंक्लूड आए। उसके बाद अपन यहाँ पर पार्टी है, देखिए पार्टी में भी अपने को क्या है सेमी वेरिएबल ही लेना पड़ेगा। कभी कभार क्या होता है कस्टमर उधार में भी ले लेते हैं, ज़्यादातर बिल तो क्या कैश में बनते हैं, तो ये आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। अपन अभी सिर्फ प्रैक्टिकली करना चाह रहे हैं तो अपन यहाँ पर सेमी वेरिएबल ले लेंगे और डिफ़ॉल्ट अपन एक बार का कैश ले लेंगे। उसके बाद नरेशंस की अपने को कोई रिक्वायरमेंट हो तो वो आप देख सकते हैं, इसको अभी अपन नो ही रहने देते हैं। उसके बाद अपन यहाँ पर सीधा आ जाते हैं और यहाँ पर आएगा इसकी एमआरपी वगैरह भी अपन एक बार की सेलेक्ट कर लेते हैं। सबसे पहले एमआरपी अपन ने चाहा कि भाई एमआरपी भी आए तो अपन इसको यस कर देते हैं। अब एमआरपी है, चेंज भी हो सकती है, तो एक बार अपन चाहे कि वहाँ पर कर्सर रुके तो अपन यहाँ पर वेरिएबल ले लेंगे। उसके बाद क्वांटिटी है, क्वांटिटी देखिए चेंज होती है तो अपने को यहाँ पर कर्सर रोकना मैंडेटरी, तो अपन यहाँ पर वेरिएबल ले लेंगे। डिफ़ॉल्ट वैल्यू आप एक दो ले सकते हैं। अभी अपन यहाँ पर डिफ़ॉल्ट वैल्यू एक ले लेते हैं। अब इसके बाद आती है यूनिट्स। यूनिट्स में आप चाहें तो इसको फिक्स्ड कर सकते हैं और चाहे तो सेमी वेरिएबल भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर अपन सेमी वेरिएबल ले लेते हैं और डिफ़ॉल्ट वैल्यू मेन यूनिट ले लेते हैं। प्राइस, अमाउंट, टैक्स वगैरह को सबको सेमी वेरिएबल रख देते हैं। अब आता है बिल सन्ड्री। बिल सन्ड्री नीचे आती है, तो यहाँ पर अपन बिल सन्ड्री में अपन चाहते हैं कि ये सेमी वेरिएबल हो जाए और डिफ़ॉल्ट वैल्यू जैसे डिस्काउंट ले लिया आपने, ये ले ली। उसके बाद आपने सेकंड बिल सन्ड्री एक और अपन ले लेते हैं सेमी वेरिएबल में ही राउंड ऑफ माइनस, और एक बार ले लेते हैं राउंड ऑफ प्लस, ये अपन ने ले लिया, ये बन गया। उसके बाद आता है इनपुट कैश टेंडर डिटेल्स। देखिए ये क्या होता है, जैसे सपोज करते हैं अपन ने किसी कस्टमर को गुड्स सेल किया चार सौ अस्सी रुपये का, उन्होंने अपने को पाँच सौ रुपये का नोट दिया, तो इस ऑप्शन को यस करने से ये ऑप्शन आपको बता देगा कि आपको बीस रुपये रिटर्न करने हैं। इसको अपन प्रैक्टिकली करेंगे तो ये इजीली तरीके से और समझ में आ जाएगा। अभी अपन यहाँ पर इनपुट कैश टेंडर डिटेल्स को यस कर देते हैं और स्पेसिफाई सेटलमेंट को भी अपन यस कर देते हैं और इसको भी अपन कॉन्फ़िगर कर देते हैं। अब यहाँ पर एक अपन अलाउ कर देते हैं कैश, अकाउंट नाम भी ले लेंगे कैश इन हैंड, दूसरा कोई क्रेडिट कार्ड स्वाइप वगैरह से पेमेंट दे तो वो ले लेते हैं, और यहाँ पर जैसे मेरी करंट अकाउंट में ही पैसा है तो वो ले लेते हैं। उसके बाद अगर अपन चाहते हैं कोई चेक वगैरह से पेमेंट करे तो वो भी आप रख सकते हैं। इस तरीके से ये सब हो गए हैं। इसको अपन ओके करेंगे, सेव करेंगे और अब अपन एक कैश का बिल जनरेट करेंगे। अब अपन पॉस के अंदर एक सेल्स का बिल जनरेट करेंगे। तो इसके लिए अपन ट्रांजैक्शन पर जाएंगे, सेल्स पर जाएंगे, तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, एक स्टैंडर्ड का एक पॉस का। तो स्टैंडर्ड के अंदर तो अपन अपने नॉर्मली बिल है जो वो बना लेते हैं, पॉस के अंदर का एक नया फीचर्स अपने सामने आ गया है। तो अपन यहाँ पर पॉज लेंगे। पॉज में आप देखिए अब कर्सर सीधा आइटम पर ही रुका है, डेट पर रुका नहीं क्योंकि डेट को अपन ने फिक्स कर दिया था। वाउचर नंबर अपने ऑटोमेटिकली चल रहे हैं, आप इसको चेंज करना चाहें तो कॉन्फ़िगर पर जाकर कर सकते हैं। उसके बाद अपन ने सेल टाइप और पार्टी में ये डाला था सेमी वेरिएबल, कि हम चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं लेकिन कर्सर ना रुके। तो सेमी वेरिएबल में मैंने आपको बताया था कि कर्सर रुकेगा नहीं, लेकिन अगर आप चेंज करना चाहें तो वो आप कर सकते हैं। तो इसलिए सेमी वेरिएबल लेने के कारण ना सेल टाइप पर रुका ना कैश में पार्टी वाले ऑप्शन में रुका कर्सर। अब यहाँ पर जैसे अपन ने कुरकुरे ले लिए, ऑटोमेटिक ही एमआरपी आ गई इसकी दस रुपये। डिफ़ॉल्ट वैल्यू अपन ने क्वांटिटी एक डाली थी तो एक आ गई है। यहाँ पर जैसे इन्होंने अपन ने पाँच इनको सेल करे, रेट आ गई दस रुपये, जीएसटी हो गया इंक्लूड, क्योंकि अपन ने यहाँ पर सेल टाइप में क्या लिख रहा है, लोकली सेल कर रहे हो, जीएसटी टैक्स इंक्लूड। एक और अपन आइटम ले लेते हैं चिप्स, चिप्स के अपन दस पीस ले लेते हैं और उसकी प्राइस अपन डाल देते हैं बीस रुपये। ये हो गया। उसके बाद आप देखेंगे कि डिस्काउंट वगैरह पर आ रहा है, लेकिन अभी अपने को देना नहीं है और ये कैश ही पेमेंट हो गया तो कैश आ गया ढाई सौ रुपये। अब देखिए यहाँ पर ये जो मैंने एक ऑप्शन बताया था आपको कैश टेंडरिंग का, वो भी फीचर्स अपन ने यस किया था तो आ गया। अब जैसे इनका बिल बना ढाई सौ रुपये का, इन्होंने अपने को दिए सपोज करते हैं तीन सौ रुपये, तो ये देखिए cash to be return automatically आ गया पचास रुपये। इस तरीके से आप कैश टेंडरिंग ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। इसको अपन सेव करेंगे और ये वाउचर हो गया अपना सेव। इस तरीके से आप पॉस के अंदर बिल बना सकते हैं। अब यहाँ पर अपन एक बिल और जनरेट कर लेते हैं कि भाई अपने को किसी ने क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करा, तो अपन ट्रांजैक्शन पर जाएंगे, सेल्स पर जाएंगे और वापस पॉस सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर जो अपन पार्टी लेंगे वो लेंगे, जैसे मैंने एक पार्टी ले ली ए के एंटरप्राइजेस, इन्होंने अपने से चिप्स खरीदे बीस रुपये एम आर पी वाले पचास पीस, इसकी प्राइस डाल दी बीस रुपये। कुरकुरे इन्होंने खरीदे दस रुपये एम आर पी वाले पचास पीस, इसकी प्राइस अपन ने डाल दी दस रुपये। टोटल बिल बना पंद्रह सौ रुपये का। एफ टू से आप जैसे सेव करना चाहेंगे, इन्होंने क्या करा, पेमेंट करा क्रेडिट कार्ड से, तो ये भी अपन ने सेटलमेंट में डिटेल डाल रखी थी, कैश की डाल रखी थी। क्रेडिट कार्ड से अगर कोई करे तो वो पैसा बैंक में आए तो वो डाल रखा है, चेक से कोई करे वो डाल रखा है, उधार है तो उधार वाले में आप ले लेंगे। तो इन्होंने क्या करा, अपने वो क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करा, तो ये कैश वाले में नहीं जाकर अपन इस अमाउंट को यहाँ से कर देंगे नील, आप डिलीट की दबा सकते हैं कीबोर्ड से, तो ऑटोमेटिकली क्रेडिट कार्ड पर आ जाएगा पंद्रह सौ रुपये, क्योंकि इन्होंने जो अपने को पेमेंट करा है वो करा है स्वाइप कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से, और वो आया है अपने बैंक में। तो अपन ने यहाँ पर बैंक भी फीचर्स में डाल रखा है, तो बैंक आ रहा है ऑटोमेटिकली। चेक से करेगा तो इसमें लेके अपन यहाँ पर नरेशन दे देंगे, और कोई उधार है तो वो आप पार्टी अमाउंट डेबिट में ले लेंगे। तो पंद्रह सौ रुपये आ गए, इसको अपन ओके करेंगे और ये बिल बन गया टोटल पंद्रह सौ रुपये का। इसको अपन सेव कर देंगे। अब अपन लेजर्स खोलते हैं अपनी एसबीआई करंट अकाउंट की, तो आप देखेंगे कि वहाँ पर ये सेल्स का बिल जो है वो जनरेट होकर आ रहा होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ एसबीआई करंट अकाउंट, ये देखिए पच्चीस आठ को बिल काटा, एक एंटरप्राइज, इसको पैसा आ गए बैंक में। तो इस तरीके से आप POS OPTION का यूज़ कर सकते हैं, अच्छा ऑप्शन है, काम में आने वाला ऑप्शन है। तो यार ये आप बिजी सीखना चाहते हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे मेरे को मोटिवेट मिले और भी मैं आपके लिए बिजी के अच्छे अच्छे वीडियोस लाता रहूँ। मिलेंगे अपन नए वीडियो के साथ। Thank you very much.